तो जब पाँचवीं में मेरे मैथ में ज़ीरो आए थे एक बार, तो मेरे भाई ने दिखाए थे कि लगे इसके टेस्ट में ज़ीरो आए हैं, तो मम्मी ने पीटा। तो फिर मैंने कहा कि तब मैंने वीडियो देखी हुई थी नू कि अमेरिका मैंने पीट नहीं सकते बालका थी।
अच्छा।
तो मैंने बोला मैं तो बस अमेरिका जाऊंगी, मैं कौन रहंदी आप लोगों के लिए, आप तो पीटो हो। बाद में मेरे को मास्टर्स में ज़्यादा इसलिए हुआ कि मास्टर्स में जो मेरे रूममेट थी उसके एक के मामा जर्मनी में थे, एक का भाई ऑस्ट्रेलिया में था, और मैं सोचा करती मेरा तो कोई नहीं है जर्मनी। तो वो बोला करते कि हमारा सेल एडमिशन हो जाएगा, हमारा सेल एडमिशन हो जाएगा, कि हमारा तो जर्मनी है, मैं ऑस्ट्रेलिया चली जाऊंगी। तो मैं सोचा करती मेरा तो कोई रिश्तेदार वगैरह नहीं है, मैं किसके थ्रू जाऊंगी। कोई एजेंट नहीं करा था।
हम्म।
शुरुआत में मेरे भी मन में आई थी कि एजेंट करूँ, एजेंट बीच में पैसा खाता है, तो मैंने कोई एजेंट नहीं करा। तो कोई नहीं है, इतने पैसे तो नहीं लगाए जाएंगे। और उस टाइम पे मैं वो आईलेट्स का फॉर्म भी भर चुकी थी, मैं कहा पंद्रह हज़ार भी फूक दिया, अब क्या करूँ। <laughs>
तो भाई दंगल फिल्म का एक डायलॉग आपका याद होगा, मारी छोरी के छोरियां तक कम है। या चीज़ बिल्कुल सटीक बैठा है, उरा जीत मैं बैठा हूँ, gurana गांव में मौजूद हूँ और मेरे साथ प्रिया बुरा मौजूद है। बालक है ना, अगर कह के एक किला बिकवा दे, दो दो किले बिकवा दे विदेश जान खातर, लेकिन इस गुड़िया ने अपने माँ बाप का जो है फ़कर ते नाम ऊंचा करने का काम कराया है। या फ्री में जाओगी जो सी तो जाओगी, अगले पर रुपये भी लेवोगी और हरियाणा की बेटी अमेरिका में जाके पढ़ाओगी। इसके बारे में पूरी जानकारी लेवांगे। फिलहाल gurana गांव में मौजूद हूँ और एक साधारण परिवार की बेटी आज अमेरिका में जा रही है, परसों अमेरिका जाएगी। और इसमें बड़ी बात क्या है भाई, लोग तो रुपये दे के जावा हैं, इस ही पीछे देंगे, इसका खुद का पैकेज है और बुलाई गई है, स्पेशल ऑफर आया है। क्या कुछ है पूरी बात पूरी चर्चा करांगे। बेबे राम राम।
आ, राम राम।
पहले तो परिचय दे दे अपना, खुद का बता दे अपने बारे में।
तो मेरा नाम प्रिया बुरा है, मैं पीएचडी करने जा रही हूँ university of Nebraska Lincoln, Nebraska एक स्टेट है अमेरिका में, वहाँ पे पीएचडी करने जा रही हूँ और मेरा कोर्स है पाँच साल का।
पापा का नाम बताओ एक बार।
मेरे पापा का नाम राम भगत बुरा है और मम्मी का नाम सुशीला बुरा है।
शुरुआत में अगर सपना की बात करूं, किस दिन यूँ सपना देखा था कि इतना कितने बाहर जाना है, इत-, मतलब इस लेवल तक की पढ़ाई करनी है कि बाहर पहुंचना है?
मतलब मेरे पापा, मतलब मेरी मम्मी जब है, मतलब क-, काफ़ी ज़्यादा पढ़ना चाहती थी पर इतना पढ़ नहीं पाई थी, तो वो हर चीज़ उन्होंने मेरे में देखी थी या मेरे भाई में देखी थी।
हम्म। हम्म।
और पापा के जो मतलब पापा थे उनकी बहुत जल्दी डेथ हो गई थी, तो उन्होंने बहुत हर चीज़ अपने तरीके से संभाली थी। तो जब पाँचवीं में मेरे मैथ में ज़ीरो आए थे एक बार, तो मेरे भाई ने दिखाए थे कि लगे इसके टेस्ट में ज़ीरो आए हैं, तो मम्मी ने पीटा।
हम्म।
तो फिर मैंने कहा कि तब मैंने वीडियो देखी हुई थी नू कि अमेरिका मैंने पीट नहीं सकते बालका थी।
अच्छा।
तो मैंने बोला मैं तो बस अमेरिका जाऊंगी, मैं कौन रहंदी आप लोगों के लिए, आप तो पीटो हो।
अच्छा।
तो तब तो यूँ था कि फिर उसके बाद मेरा भाई शुरू से ही पढ़ाई में होशियार था, तो मैं इतनी कौन थी, तो फिर मेरे यूँ होने लग गया क्योंकि मैं बोलने में अच्छी थी तो डिबेटिंग वगैरह मैं करा करती।
हम्म। हम्म।
तो फिर बीच में मेरे यूँ होने लग गया कि मैं भी थोड़ी मोमेंटो मिले, अवार्ड मिले किसी चीज़ में, क्योंकि मैं उसमें स्पोर्ट्स में अच्छी थी, पर मेरे जो है वो सांस की दिक्कत थी तो वो छोड़ना पड़ा था स्पोर्ट्स मेरे को।
हम्म, हम्म,
तो पढ़ाई में फिर मैंने खूब जोर लगाया, फिर ठीक मार्क्स आते गए, मार्क्स आते गए। फिर मेरे यूँ हुआ था जब मैं आ, अपनी बीएससी कर रही थी, बीएससी मैंने मेडिकल से की है, किरोड़ी मल कॉलेज से, दिल्ली यूनिवर्सिटी से। तब वहाँ पे यूँ होता है कि इसलिए कहते हैं कि मार्क्स लाना ज़रूरी है। जैसे बारहवीं में मेरे नब्बे परसेंट से ऊपर थे, तो अब बच्चों का एडमिशन तो करवा देते हैं यहाँ पे, मतलब गांव के कॉलेज में ये है तो एक्सपोजर नहीं मिल पाता इतना बच्चों को। पर फिर मैंने वहाँ देखा, मेरी जो स्पीकिंग स्किल्स थी वो इतनी अच्छी नहीं थी, लाइक इंग्लिश मेरी इतनी फ्लुएंट नहीं थी। पर वहाँ जाके मतलब औरों के माहौल में रही, क्योंकि वो हरियाणवी एक्सेंट आता है शुरुआत में, कहते हैं कि ऐसे ऐसे आ रहा है हरियाणवी एक्सेंट, पर वहाँ एक्सपोजर मिलता है और टीचरों से बात करते हो तो ये सब चीज़ें इंप्रूव होती हैं। फिर वहाँ पे मैं देखती थी कि सभी यूँ कहते थे, मतलब अच्छे घर से आते हैं वहाँ पे, ऐसी बात है, दिल्ली यूनिवर्सिटी में काफ़ी मतलब बड़े-बड़े उनके बच्चे भी आते हैं, तो वो बोलते थे हम तो विदेश जाएंगे, हम तो विदेश जाएंगे। तो मैं ये सोचा करती कि मैं इतने मम्मी पापा के तो पैसे नहीं लगवा सकती, तो ट्राई करूँगी कि खुद ही जाऊँ कभी। तो फिर बाद में मेरे को मास्टर्स में ज़्यादा इसलिए हुआ कि मास्टर्स में जो मेरे रूममेट थी उसके एक के मामा जर्मनी में थे, एक का भाई ऑस्ट्रेलिया में था, और मैं सोचा करती मेरा तो कोई नहीं है।
हाँ।
तो एक तो बल्कि कोर्स के बीच में ट्रिप भी जाके आई थी जर्मनी, तो वो बोला करते कि हमारा सेल एडमिशन हो जाएगा, हमारा सेल एडमिशन हो जाएगा, कि हमारा तो जर्मनी है, मैं ऑस्ट्रेलिया चली जाऊंगी। तो मैं सोचा करती मेरा तो कोई रिश्तेदार वगैरह नहीं है, मैं किसके थ्रू जाऊंगी। तो अब <laughs> किस्मत की है कि उनका किसी का एडमिशन नहीं हुआ, मेरा हो गया। तो अब मैंने रिसर्च करी थी एक साल, तो उस बेसिस पे मेरे को मिला।
एक बार बीच में रोकना चाहूँगा भाई, मैंने सपना पूछा था, सारी कहानी बता दी बेबे ने, तो मतलब सपना कड़े तभी आप देख सका और उसने साकार भी कर सका। बेबे ने बताया कि वे पांचवी क्लास में मैथ में जीरो आई थी, आज पढ़ाई के दम पे जो है अमेरिका जान लग रही है, अमेरिका में पढ़ान जान लग रही है। आपने बता दूं मैं, वह पूरी जानकारी भी लेवांगे, पूरी पूरी गहराई तक पूछांगे। बहुत से सवाल है कि बैंड एक चीज़ सुना है बच्चे भाई बाहर जाओ तो विदेश में भी इतने बैंड होने चाहिए, इतने बैंड होने चाहिए, सबके ऊपर चर्चा कराएंगे। तो भाई सबसे पहले मैंने पूछना चाहूँगा बैंड वाला के चक्कर हो है, यू जरूर खोल के बताओ बच्चों की, ताकि समझ में आवे और अपना कुएं भी एक टारगेट बनावा।
ये तीन तरह के एग्ज़ाम होया करें इंग्लिश के, एक आइल्स होता है, एक पीटीई होता है, एक टोफेल होता है। टोफेल जो होता है वो अमेरिका के लिए होता है, आइल्स जो होता है वो हर जगह चलता है, ऑल ओवर द कंट्री. और जो पीटीई होता है वो ऑस्ट्रेलिया और कभी कभार कनाडा वगैरह भी कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो है वो एक्सेप्ट कर लेती हैं। तो मैंने आइल्स देने की सोची थी, तब तक मुझे पता नहीं था कि मतलब किस में जाना है, कौन सी जगह पे जाना है। तो आइल्स की बच्चे तो कोचिंग लिया करें, पंद्रह हज़ार का उसका एग्ज़ाम होया करे और बीस पच्चीस हज़ार कोचिंग के लेते हैं। तो मेरे एग्ज़ाम चल रहे थे तब एमएससी के, तो मैंने कोचिंग नहीं ली थी, मैंने मतलब एग्ज़ाम के बीच में ही तैयारी करी उसकी, एक हफ्ता यूट्यूब वीडियो से। मेरा ये मानना है कि लोग बहुत पैसे ख़राब करते हैं इन चीज़ों पे, कोचिंग लेंगे ये लेंगे, आजकल बहुत कुछ है यूट्यूब वीडियो पे, अगर इंसान टाइम स्पेंड करके उसमें देखे तो। तो वहीं से ही मैंने कोचिंग ली और फिर मैंने एग्ज़ाम दिया उस दिन, देखा कि कैसे बोलते हैं आइल्स में, कैसी स्पीकिंग करनी होती है। तो मेरे टोटल सात बैंड आए थे, साढ़े छः चाहिए अमेरिका के लिए, तो मेरे सात आ गए थे।
हम्म। अच्छा, तो एक सवाल यूँ है कि कितने के रुपये दे के अमेरिका जान लग रही तू?
मैंने बस आइल्स का फॉर्म भरा था और एक एप्लीकेशन फ़ीस दी थी मैंने। टोटल मेरे ख्याल से पचास पचास मेरी मेरा खर्चा हुआ होगा।
हम्म।
फ़्लाइट की टिकट के तो देखो खुद से पे करने पड़ते हैं और पैकिंग वगैरह के वो आपके ऊपर है कि आप कितना पैक करना चाहो, कि अच्छा सामान कितना लेके जाना चाहते हो यहाँ से।
हम्म। हम्म।
पर अगर पैकिंग और फ्लाइट की टिकट मैं हटाऊँ तो मेरा पचास का ही खर्चा हुआ होगा, पचास हज़ार बस।
अच्छा, यू दिमाग में तो कुकर निकाला बच्चे का कि भाई इतना पैसा लगे, इतना पैसा लगे, किस तरीके से जो है एक बिना पैसे भी और एक अच्छे तरीके से आप विदेश में जा सका?
मेरे हिसाब से ये सारी चीज़ उस पर है कि थोड़ा खुद पे इंडिपेंडेंट होना शुरू करो, इतना अपने माँ बाप पे बर्डन मत डालो हर चीज़ का, क्योंकि उसके बाद तुम तो चले जाते हो, वो तो पीछे रह जाते हैं, तो उनके लिए पैसे होने चाहिए।
हम्म।
तो खुद ट्राई करो कि हम कैसा सोल्यूशन निकालें। इतने मैंने कोई एजेंट नहीं करा था शुरुआत में, मेरे भी मन में आई थी कि एजेंट करूँ, एजेंट बीच में पैसा खाता है, तो मैंने कोई एजेंट नहीं करा।
हम्म।
तो खुद यूट्यूब पे ट्राई करो कि तुम कैसे जा सकते हो, जॉब बेसिस पे कैसे जा सकते हो।
हम्म।
अब जैसे मास्टर्स के बाद लोग जाते हैं या बैचलर के बाद लोग जाते हैं, यहीं पे टीचिंग का एक्सपीरियंस गेन करो। टीचिंग का एक्सपीरियंस गेन करके वही आप जो फाइल लगवा सकते हो बाहर की, टीचिंग का एक्सपीरियंस है, वहीं से आपको ऑफर लेटर आ सकता है कि आपको जॉब के लिए बुला रहे हैं, हम चाहते हैं कि आप पढ़ाएं।
हम्म।
और वो कंसिडर भी करते हैं हमें, क्योंकि इंडियन को उनको पता है कि बच्चे ज़्यादा पढ़ते हैं या मेहनती होते हैं हर चीज़ में। तो ऐसा कुछ नहीं है कि इतने पैसे लगाए जा सकते हैं इस चीज़ पे। यूट्यूब पे देखो हर चीज़ मिलती है, स्कॉलरशिप कैसे मिले, लड़कियों के लिए अलग से स्कॉलरशिप है, जो कम इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है उनके लिए अलग से स्कॉलरशिप है। तो स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म निकलते हैं, दिसंबर के राउंड निकलते हैं, अप्रैल के बल्क में वो निकलते हैं फॉर्म, तो उनमें अप्लाई करो अगर स्कॉलरशिप का है। यूँ भी अगर आप आइल्स में अच्छे ले आते हो, जैसे मेरी एक दोस्त थी उसके आए थे आठ बैंड आए थे, तो यूनिवर्सिटी की तरफ से ही अगर जिसके आइल्स में अच्छे आते हैं या टोफेल में ज़्यादा स्कोर आता है तो उनको भी स्कॉलरशिप मिलती है अलग से, तो और ख़र्चा आपका बच जाता है। मास्टर्स में तो देखो लगता ही लगता है, पर अगर आप थोड़ी और आइल्स में अच्छे ले आओ या ऐसे खुद की तरफ से थोड़ी मेहनत करो तो आपका आधा बर्डन कम हो जाता है, आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है मास्टर्स वगैरह में।
जी। शुरुआत की अगर मैं बात करूँ, आपने किस चीज़ के ऊपर रिसर्च करी कि आपने मतलब इस लेवल पर पहुँचे आप, वहाँ जा कर के आपने इस लेवल को अचीव करने का काम कराया है, उसके बारे में और थोड़ा बारीकी से बताओ।
मेरे ये था कि जैसे आईआईटी वगैरह से बच्चे पास आउट होते हैं, सिर्फ यही जा पाते हैं, क्योंकि बड़ी बड़े आईआईटी तो कितना नाम सुना हुआ है।
हम्म, हम्म। जी।
तो फिर इतना मेरे को पता था कि एक रिसर्च एक्सपीरियंस चाहिए। पीएचडी क्या होती है? पीएचडी पाँच साल का कोर्स होती है जिसमें आपको रिसर्च करनी होती है, जो भी चीज़ आप करना चाहते हो। अब जैसे मेरी रिसर्च वहाँ जाके इस चीज़ पे है कि ये अपने ये हार्मफुल गैस है कार्बन डाइऑक्साइड, इसको जो है फ्यूल में कैसे कन्वर्ट करूँ मैं, तेल में, तो ताकि ये गैस भी निकल जाए एनवायरनमेंट में से।
हम्म, हम्म।
तो हर हर तरह की रिसर्च होती है। तो आप अपने प्रोफेसर से बात करो मास्टर्स में या बैचलर जहाँ पे भी आप कर रहे हो, क्योंकि लैब तो लगती है साइंस की हर जगह, हमें बारहवीं क्लास से ग्यारहवीं क्लास से लैब लगाई जाती है।
तो अपने जब तुम बीएससी में हो जाए, एमएससी में हो जाए, अपने प्रोफेसर से बात करो कि सर ऐसे ऐसे मुझे रिसर्च करनी है, तो या तो मुझे कहीं इंडस्ट्री से रिसर्च एक्सपीरियंस दिलवा दो अगर आपकी जान पहचान हो तो, और उनकी होती है क्योंकि इतनी सारी कॉन्फ्रेंस वो अटेंड करते हैं, तो वो रिसर्च एक्सपीरियंस उन्हीं के अंडर कर लो। या तो जैसे मैंने मास्टर्स में ही अपने टीचर हैं डॉक्टर कृष्ण कुमार, उनके अंडर मैंने रिसर्च की थी एक साल, तो उन्होंने मुझे प्रोजेक्ट करवाया था कि कैसे रिसर्च है, कैसे थीसिस लिखनी है, ये सब। तो वो एक साल के एक्सपीरियंस की बेसिस पे ही मैं कह सकती हूँ कि मेरे को फ्री में मतलब ऐसे पीएचडी हो रही है मेरी फ़िलहाल।
आपका पैकेज क्या रहेगा वहाँ?
मेरा twenty five thousand two hundred dollars मुझे मतलब एक साल या कह सकते हैं दस ग्यारह महीने के मिलेंगे। तो उसमें से मतलब
अपनी करेंसी में कितने होगी और बता दो, क्योंकि अपने माँ बापा के वर्गे भी इस वीडियो में देखेंगे।
मेरे का महीने का दो लाख है, मतलब महीने के two thousand twenty two hundred dollars मेरे को मिलेंगे, दो लाख कुछ। तो जिसमें से रूम रेंट मेरा पाँच सौ चार सौ अस्सी कुछ है और खान पीन का खर्चा भी तीन सौ डॉलर कुछ है, तो वो बाकी तो शायद हाथ में ही आता होगा।
तो भाई हरियाणा की तो निशानी है, पहले सारा हिसाब लगाए बैठी है कि वह कितना खर्चा उड़ा जाके होगा। तो ये बहुत से डाउट रहते हैं कि भाई एजेंट की अगर आपने जिक्र कराया, बीच में एजेंट का आपने जिक्र कराया है, यह चीज़ें मतलब आज लोग एक्सेप्ट कौन करने लग रहे कि बिना एजेंट भी विदेश में जाया जा सके।
बिना एजेंट के भी जाया जा सकता है। वो क्या करते हैं, वो आपकी फ़ाइल लगाते हैं, वो बोलते हैं, वो जो मेहनत तुम कर सकते हो वो वो कर लेते हैं। यूट्यूब पे सर्च करो कि मतलब मेरे को इस एक यूनिवर्सिटी के लिए कौन कौन से फॉर्म चाहिए, वो तुम खुद से इकट्ठे करो। उन्होंने पहले से मतलब सर्च करके रखा होता है, वही वो चीज़ इकट्ठे करते हैं। साइट पे तुम खुद सर्च करो कि जैसे मैंने अपना खुद वीज़ा लगवाया था, खुद वीज़ा के लिए एप्लीकेशन फॉर्म भरा था। शुरुआत में मैं भी कंफ्यूज थी, अब घर में तो किसी को पता नहीं ना किसी रिलेटिव को कि आइडिया है कि कैसे करते हैं। तो यूट्यूब पे मैंने सर्च करा कि वीज़ा के लिए स्टार्टिंग क्या है, कि कैसे फॉर्म भरते हैं डी एस वन सिक्सटी, कैसे फिर वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं। बैंकिंग का भी पापा को आइडिया नहीं था कि नेफ्ट बैंकिंग कैसे होती है, कैसे पेमेंट होएगी, क्योंकि वहाँ अगर कोई भी पेमेंट करनी होती है वो डॉलर में करनी होती है, तो वो किस तरीके से पेमेंट होती है, तो वो सब सब कुछ यूट्यूब पे है। मैं कहती हूँ कि मेरे हिसाब से एजेंट की तुम्हें ज़रूरत नहीं है, अगर सब कुछ यूट्यूब वीडियो पे थोड़ा टाइम लगा के उसको देखो कि कैसे कर सकते हो। वो फॉर्म तुम खुद से भी कलेक्ट कर सकते हो। नॉर्मली सारे वही बेसिक फॉर्म होते हैं, तुम्हारी डिग्री, मार्कशीट, तुम्हारा एक्सपीरियंस, तुमने कितना करा हुआ है, सर्टिफिकेट, वो सारे आइल्स की मार्कशीट, वो क्या अलग से बताएंगे, तुम आइल्स का फॉर्म खुद भर सकते हो। तो ये सब चीज़ है मेरे लिए।
पांचवी में जीरो नंबर और उर तक का सफ़र किस कैसा रहा है, कदे न्यू मन में कोई है कि यह चीज़ मैं कौन कर पाऊँ?
एक टाइम पे तो होता था, मतलब जब मैं शुरुआत में मेरी एमएससी में वो नहीं है रिसर्च प्रोजेक्ट, तब मैंने अपने मतलब प्रोफेसर से बात की थी एक से, तो मतलब कि मैं सर प्रोजेक्ट करना चाहती हूँ ऐसे ऐसे, क्योंकि वो जर्मनी से पढ़े हुए थे, तो मेरे को लगा था कि मेरे को भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, पर मैं, उन्होंने महीने के अंदर ही अंदर लैब से निकाल दिया मेरे को, पता नहीं क्यों।
हम्म। हम्म।
तो फिर मैंने दूसरे सर से बात की किसी कि मैं कि सर ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट करना है और मैं अच्छी स्टूडेंट हूँ ये वो।
हम्म।
तो बाद में सर वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे क्योंकि मैं दूसरी फील्ड की स्टूडेंट थी, मतलब मैं उनके अंडर, वो कह रहे थे कि तुम उन्हीं के अंडर करो।
हम्म। हम्म।
मैंने बोला सर वहाँ का माहौल ठीक नहीं है, मुझे नहीं पता ऐसा क्या हुआ, और वो बोल रहे हैं कि ऐसे एक लेटर ऑफ रिकमेंडेशन मिलता है जिस भी प्रोफेसर के अंडर या जिस भी, अ, टीचर के अंडर तुम पढ़े हुए हो ना, तो अमेरिका तीन एल ओ आर बोलते हैं जिसको लेटर ऑफ रिकमेंडेशन मांगती है, इसी के एजेंट पैसे लेते हैं, वो अपनी तरफ से किसी प्रोफेसर से बात करके रखते हैं पहले।
हम्म। हम्म।
तो मतलब मैंने उन प्रोफेसर से बात करके रखी थी कि सर ऐसे ऐसे मैं जाऊंगी तो मेरे को लेटर ऑफ रिकमेंडेशन कि मैं ऐसी स्टूडेंट हूँ या ये मैंने किया हुआ है, तो वो सब लिख के दे देना आप, वो सब भेजना होता है। तो पता नहीं उनके प्रोफेसर के मन में क्या आया, तो वो बोले कि नहीं मैं तो नहीं रख सकता तुम्हें अभी तो नहीं, तुम दूसरी फील्ड के प्रोफेसर से बात करो। तब मन में हुआ था कि अब कैसे जाऊंगी, कोई रिसर्च एक्सपीरियंस भी नहीं है, इतने पैसे तो नहीं लगाए जाएंगे। और उस टाइम पे मैं वो आईलेट्स का फॉर्म भी भर चुकी थी, मैं कहा पंद्रह हज़ार भी फूक दिया, अब क्या करूँ। <laughs> तो फिर बाद में उन्होंने, मैंने उनको बताया कि मैं अच्छी स्टूडेंट हूँ, डी यू से पढ़ी हुई हूँ, मतलब मैंने जो जहाँ से किरोड़ीमल से पढ़ी हुई हूँ वो इंडिया के टॉप दस कॉलेजेस में आता है।
हम्म।
तो फिर उन्होंने बोला कि ठीक है तुम आओ लैब में, फिर उन्होंने दिखा कि मतलब अच्छी मेहनती स्टूडेंट है, तो फिर मैंने उनके अंडर एक साल काम किया।
हम्म।
तो आज वो अपने बच्चों से मिलवाते हैं मेरे को जो उनके अंडर पढ़ रहे हैं कि ये मिलो, ये भी बाहर जा रही है। तो मेरे हिसाब से बच्चे को थोड़ी अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए जो भी आपके पास आए सीखने के लिए, तो उस चीज़ से है।
हम्म।
और जिन्होंने निकाल दिया था उन तो निकाल ही दिया था लैब से।
अगर मैं बात करूं उस आपके भाई तो आपने जवाब दिया कौन दिया, पांचवी में नंबर दिखाओ थे भाई आज मैं विदेश में जाऊं।
मेरे भाई ने तो मेरे को देखो शुरू से सपोर्ट किया है। मैं हाँ। क्यों कहूँ, क्योंकि मैं हर चीज़ पे होया करती हूँ। मैं क्या दीपक मेरी, मैं, मेरे भाई का नाम दीपक है, कि मेरी प्रोफाइल इतनी अच्छी है क्या मेरे को सिलेक्ट कर लेंगे वहाँ वाले।
हाँ।
मैं क्या आई I T V I T से तो मैं पढ़ी नहीं हुई। कह रहा तू टेंशन ना कर, तेरे हाथ में सिर्फ अप्लाई करना है। मतलब मेरी जानकारी नहीं थी इतनी, तो उसने अपने दोस्त के दोस्त से किसी से कोई लंदन में पोस्ट डॉक्टरल पोजीशन पे होगा उससे बात करवाई कि इसकी एक बार प्रोफाइल चेक कर लो ये ठीक है नहीं। तो वो हमेशा से ही बहुत सपोर्टिव रहा है। वो चाहता था कि पढ़ूँ, तो उस टाइम पे ऐसा लगा तो मम्मी से कोई बात छुपने ही नहीं दी, तो वो इस करके था देखो इसके जीरो आए हैं, ये पढ़ती नहीं है क्लास में। <laughs> तो उस करके मैं कह सकती हूँ अगर वो चीज़ भी नहीं हुई होती शायद कि इतना नहीं आया होता, मार्क्स मेरे नहीं आए होते, तो मैं शायद पढ़ती भी ना इतना खास कुछ।
सबसे ज़्यादा सपोर्ट की अगर बात करूँ परिवार में किसके द्वारा सबसे ज़्यादा सपोर्ट मिले इस चीज़ में?
मेरे भाई ने किया सबसे ज़्यादा मुझे सपोर्ट, क्योंकि मम्मी पापा तो फिर भी इमोशनल हो जाते हैं कि यहीं रह ले, क्या है, क्यों जाना है बाहर, तो थोड़ा टाइम लगता है कन्विंस करने में।
हम्म। हम्म।
पर भाई खुद भी पढ़ा था, उसे भी पता है कि ये अपॉर्चुनिटी अच्छी है बाहर जाने की, अगर सोच रही है तो खुद से करना चाहती है तो कर लेगी। तो मेरे भाई ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। फिर वो मम्मी को मनाता, फिर मम्मी सपोर्ट करती। पापा को तो प्रोसीजर पता नहीं था, फिर पापा देखते अच्छा ये है, पापा यूँ कहते बस मैंने तो बस पिस्से देने हैं, तूने देख ले जी करना है। तो पापा का तो ये हुआ करता मैं तो बस पिस्से भरने हैं, तो तू देख ले कुकर करेगी। तो बस मैं खुद से सर्च करती थी और खुद ही फिर अप्लाई करती थी।
उन बेटियों को और उन परिवारों को क्या कहना चाहोगे? आज के समाज में अगर बात करें तो अपनी बेटी ने बाहर निकाल दे झिझक है आज के दिन।
हम्म।
आपको ही पता है कि एक गुड़िया अगर पढ़ने जाओ हिसार भी जान लग जाए तो न्यू कहोगे भाई अड़ोसी पड़ोसी भी बात कहेंगे के करेगी उड़ा जाके, के बना गया उड़ा पढ़ के, मतलब लड़की को बाहर निकालने में थोड़ा सोचना पड़ रहा है। उन माँ बाप ने पॉजिटिव की अगर बात करें तो आज बहुत बड़े बड़े नाम अगर लड़कियों की बात करें तो क्या संदेश देना चाहोगे, क्या उनसे अपील करना चाहोगे?
मैं ही कहती हूँ देखो जो लड़की है अगर वो घर बैठी है तो भी वो कुछ गलत काम कर सकती है। जितना मम्मी को यही कहते हैं कि जी सुधी छिपकली ना घने माछर खावें, तो मेरी मम्मी बात कहती है तो कि तू जितना बाहर निकलेगी, अब जैसे मैं बाहर गई तो मेरे को पता था कि मेरे ऊपर मेरे मम्मी पापा का बर्डन है कि हाँ ऐसे रिस्पेक्ट रखनी है ये वो, तो उनको भी बाहर निकलने का मौका दोगे, उन्हें पता है कि ऐसे आज़ादी दी है तो वो भी अपने ढंग से रहेंगी या ठीक तरीके से मेहनत करेंगी। और जिसने गलत काम करने होते हैं देखो वो घर पे भी कर लेते हैं चाहे बाहर की बात हो, तो वो सारी बात इस पे आती है कि कितना मौका दो। तो एक बार तो बच्चे को मेरे हिसाब से मौका दे, दे के देखना चाहिए अगर वो कोई चीज़ करना चाहता है तो, अगर दिल से करना चाहता है।
हम्म।
कल को अगर मेरे को आज मौका नहीं मिला होता तो ये भी इंटरव्यू भी नहीं हो रहा होता।
जी, अगर बच्चों की बात करें, बच्चे घर के मौका दे देते हैं लेकिन बच्चे भी कहीं ना कहीं गलत साबित होते हैं कई जगह पे, उनको आप क्या कहना चाहोगे?
ठोकर लग के तो फिर रास्ता पता चल जाता है। तो एक बार तो कोई नहीं, गलती हर एक से होती है। देखो इस टाइम की जनरे मतलब जनरेशन है थोड़ी सी ऐसे भटक जाती है, पर एक बार ठोकर लग के भी अगर आप सुधर जाते हो तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
तो थोड़ा अपना पेरेंट्स के बारे में भी सोचो, वो इतना मेहनत करते हैं, सोचते हैं आपके बारे में, तो बाद में तो सब ठीक हो ही जाता है।
तो भाई माँ बाप एक ऐसी चीज़ है जो बच्चे के सपने साकार करने में सबसे बड़ा रोल हो जिसका। फिलहाल की अगर मैं बात करूं, बेटी अमेरिका में जाके पढ़ाओगी और ये माता पिता मेरे पास बैठे हैं, हरियाणा की संस्कृति, हरियाणा का कल्चर जो है आज भी जिंदा है। वीडियो में देखने लग रहे हो, दिखने लग रहे हो आपने, ये भी घूंघट काटे बैठी है। बेटी अमेरिका में जाओ है लेकिन घूंघट आज भी, घूंघट प्रथा जो अपने हरियाणा की आज भी मौजूद है। भाई मैं आपसे अनुरोध करूँगा पहले तो आप घूंघट ऊपर कर लो। जी राम राम।
राम राम जी, आपके सारे दर्शकों को राम राम मेरी।
तो भाई ये पिताजी हैं और ये माताजी, मैं आपने बता दूं इस गुड़िया की जिसका सपना साकार करने में इनका सबसे बड़ा रोल है, क्योंकि बेटी को घर से निकालना बाप तो बड़ा रोल हो है माँ का। सबसे पहले माँ तो बात करांगे।
नमस्कार जी, कैसा महसूस हो रहा है, कैसा फील हो रहा है आज आपकी बेटी अमेरिका में जाने लग रही है और वो भी बिना पीछे?
नमस्कार। बहुत फ़ख्र की बात है भी ये अचीवमेंट मतलब गुड़िया की है, इसी का संघर्ष है।
हम्म।
हमारा तो मतलब सपोर्ट करना था भी ये अगर ये पढ़ना चाहती है, उड़ना चाहती है तो अपने सपने साकार करे। हम तो मतलब ये है कि भी इसको सपोर्ट कर सकते थे। मेहनत इसी की है, इसी ने पढ़ना था, इसी ने करना था और इसने हमारा विश्वास भी कायम रखा और उसी के बलबूते पे आज ये अमेरिका जा रही है। तो इस बात की बहुत खुशी है कि मेरी बेटी ने आज मेरा नाम मतलब रोशन किया है और बाहर देश में जाके मतलब अपना नाम कमाएगी।
शुरुआत की अगर मैं बात करूं, शुरुआत में जिस टाइम पे इसने अपने सपने बताए होंगे, आपने इस तई उन सपने तई आगे दी कलन का काम कराया, तो इनके पिताजी की तरफ से, भाई की तरफ से या परिवार की तरफ से कोई सी अड़चन आई हो कि न्यू कहा हो, क्योंकि आज के समाज ने देख दौड़ी न्यू कहा हो कि कड़ा भेजेगी गुड़िया ने, कड़ा भेजेगी लड़की ने।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। मतलब पापा भी जैसा था, मतलब पहले तो इतनी पढ़ाई का वो नहीं था, तो जैसा भी था सपोर्ट करते थे।
हम्म।
पता था भी बच्चे मतलब अच्छे हैं पढ़ाई में, तो कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
कभी गुड़िया ने हमारा भरोसा भी नहीं तोड़ा। मतलब शुरू से क्लास में कहीं भी हमारी ट्रांसफ़र होती थी तो जाते थे, हमें गर्व होता था।
हम्म।
टीचर भी बोलते थे भी आपकी गुड़िया, बच्चे आपके बहुत अच्छे हैं। तो माँ बाप के लिए तो एक सबसे बड़ी खुशी यही होती है कि बच्चों का मतलब नाम होता है स्कूल में।
हम्म। हम्म।
तो कभी इसने हमारा भरोसा ही नहीं तोड़ा और हमें भी यूँ नहीं था भी इन्हें रोकना नहीं है, जहाँ तक पढ़ना चाहती।
पांचवी में जीरो नंबर आए थे जब भी भरोसा कौन टूटे थे।
पांचवी में जीरो, ये पांचवी तक थोड़ी सी मतलब डाउन थी, तो मैथ इसको कम ही मतलब समझ में आता था। ये सोचती थी भी मम्मी से नहीं पढ़ना मेरे को, और ये छुपा लेती थी चीज़ें।
हम्म।
तब मैंने इसको पीटा था कि तूने मतलब बताया नहीं, तो कहती मम्मी मैं बाद में बताऊंगी।
हम्म।
तो उस टाइम इसने सोच लिया था कि भैया को आप ऐसे कहते हो भी ये होशियार है, तो अब मैं भी करके दिखाऊंगी।
हम्म। अच्छा।
तो इसने उसी टाइम खिड़की में लिख दिया था कि मैं यूएस जाना चाहती हूँ।
अच्छा।
इसको ये नहीं पता था यूएस में होता क्या है, सिर्फ ये पता था कि यूएस में बच्चों की पिटाई नहीं करते माँ बाप।
अच्छा, वो माँ माँ वाली वा पिटाई काम आ रही आज इसका।
हाँ, तो आज कहती है मम्मी आप नहीं पिटते तो क्या पता मैं इतनी आगे तक नहीं जा पाती।
हम्म।
तो ये बस बचपन से इसने यूँ सोचा था कि मैं अमेरिका जाऊंगी।
हम्म।
तो ये तो इसने भी नहीं सोचा था बीच में मैं मतलब अमेरिका चली ही जाऊंगी, पर आगे जाके इसने इतनी मेहनत की कि इसने अपना सपना साकार कर दिया जो देखा था बचपन में।
पिता की अगर बात करी जाओ जी, पिता का बहुत बड़ा रोल है, लेकिन इंटरव्यू के बीच में बात आएगी आप तो नहीं कहा दे भाई मतलब पीछे देने हैं, पीछे देने का मेरा काम है। तो मतलब शुरुआत में अगर बात करा, कितने सपने थे आपके मन में और कितना डर था आज के समाज को देखते हुए?
एक्चुअली क्या था कि ना, मैं तो ये चाहता था कि नीट का पेपर दे रही है, डॉक्टरी लाइन में जाए। इसके पास में मेडिकल थी और मैं मेडिकल से यहाँ देश की सेवा करे, अच्छी डॉक्टर बने। फिर इसके अंदर मन में ये थी, मतलब शुरू से ही मैंने तो बाहर जाना, मतलब डी यू में जाना इसने। शुरू से दिल्ली यूनिवर्सिटी की ट्राई मारी इसने, उसमें लाइन मैंने बहत्तर हज़ार रुपये इसके भरे इस हार भाई नीट का पेपर दे। इसका सपना ही कुछ और था, इसकी मतलब सोच अलग है, मतलब पढ़ने की बहुत, मतलब बहुत अच्छी पढ़ने में, और फ्रैंकली मतलब कहीं बुला लो कुछ बुला लो, बहुत सभ्य हर तरह से। एक्चुअली पैसा ही दे सकते हैं हम तो, तो क्या दे सकते हैं। हम भी एक गरीब मिडिल फैमिली से हैं, गरीब परिवार से हैं, दो दो बच्चों की पढ़ाई फिर भी लड़की के नाम होशियार थी। और भाई आज मेरे मेरे गांव का, मेरे परिवार का, जिस तरह मेरे बड़े भाई हैं, पूरी फैमिली में तो ज़्यादा नहीं बोल सकता, लड़की मेहनती थी, मैं तो इतना कह सकूँ। हमारा काम तो पैसा ही लगाना था, लड़की ने ज़्यादा पैसा भी नहीं खर्च करवा, इसको हम जितना मंथली देते थे उससे भी कम में काम चलाती थी लड़की, पढ़ाई पे ही फोकस करे इसने।
एक मैसेज आप तो मैं चाहूँगा, क्योंकि स-, मैं बार बार इस सवाल को रिपीट करने लग रहा हूँ और यह सच्चाई है आज के समाज की, बेटी को घर से बाहर निकालना लोग थोड़ा बहुत सम-, सोच से समझा इसके ऊपर, बेटा चाहे कि मैं कर दो वह सारी माफ़ है, लेकिन गुड़िया की मैं कर आओ तो भला एक पड़ोस में करके आओगे पूरे गांव की छोरियां पाबंदी लग जाएगी, यह चीज़ सच्चाई है। तो उन माँ बापा ने क्या मैसेज देना चाहोगे जो आपके बालका ना आज के समाज में भी घर बिठा के रख ले हैं, पढ़ाई तो हटा दे हैं?
मैं तो यही कहना चाहूँगी भी अपने बच्चे हैं, अपने बच्चों को शुरू से ऐसी शिक्षा दो भी गलत को गलत समझाओ, सही को सही समझाओ। और अगर आप मौका ही नहीं दोगे किसी को आगे बढ़ने का या बाहर निकलने का, विश्वास ही नहीं करोगे कि बच्चा क्या कर सकता है क्या है, एक बार मौका तो दे के देखो, उस मौके पे बच्चा भी खरा उतरेगा। क्योंकि माँ बाप अगर विश्वास के साथ बच्चे को भेजता है तो वो भी कहीं ना कहीं माँ बाप का मतलब रखेगा। तो बच्चों को बढ़ने का या आगे करने का कुछ मौका दो तभी कुछ करेंगे। अगर हम खुली ही नहीं देंगे, छूट ही नहीं देंगे किसी चीज़ को करने की, तो क्या पता बच्चा कहाँ तक जा सकता है। तो मैं तो यही कहूँगी भी सब अपने बच्चों को मतलब इतना मौका तो दो कि वो आगे बढ़ सके।
तो भाई gurana का जिक्र चलने लग रहा है और सरपंच मौका पर ना हो ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि गांव का विकास में और सारी चीज़ों में सरपंच का भी बहुत अहम रोल हो है। सरपंच साहब राम राम।
राम राम जी।
आज आपका गांव की बेटी विदेश में जाओगी, कैसा महसूस होने लग रहा है और कितना गौरव और कितना मतलब एक फख्र की बात है?
बहुत बढ़िया गांव के लिए गर्व की बात है और सबसे बड़ी गर्व की बात तो इस बात है कि यह बेटी अपने मेहनत का दम पर जान लग रही है।
जी।
एक मिडिल परिवार से होते हुए इसने अपनी मेहनत का दम पर यू मुकाम कमाया है। तो मैं तो गांव का सरपंच होने के नाते बेटी प्रिया बुरा को पूरा गांव की तरफ से बहुत बहुत बधाई देता हूं और इसके उज्जवल भविष्य के लिए गांव की तरफ से शुभकामनाएं देता हूं।
जी।
बेटी का उज्जवल भविष्य हो, जो टारगेट बेटी लेके चली है उसमें यू कामयाब हो।
सरपंच साहब, ए, एक गांव का बहुत बड़ी बात है कि आपके गांव तो एक नॉर्मल परिवार तो एक बेटी आज बाहर जाने लग रही है, और लोगों ने और बच्चों ने क्या मैसेज देना चाहोगे इस तरह की अगर बात करें तो आप आज?
मैं आपके चैनल के माध्यम से पहले तो सभी को धन्यवाद देना चाहता हूँ और हमारी बहन गांव की बेटी प्रिया बुरा ने जो मेहनत करके आज इस मुकाम पर गई है, इससे दूसरे बच्चों को भी हौसला मिलेगा और हम तो इसके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं।
स्टार्टिंग में बताया था भाई, मैंने एक डायलॉग बोल लिया था कि वो जो आपने दंगल फिल्म वाला देखा था, हमारी छोरी के छोरियां तक कम, बिल्कुल सच्चाई है, फिट बैठा है यह बात, सारी बात आपने सुनी है। एक परिवार तक किस तरह निकली, कितना स्ट्रगल करके आज जो है विदेश तक का सपना पूरा कराया है। यानी माँ की वह पिटाई आज इस गुड़िया ने विदेश में लगी, आज इसके सपने साकार करने का काम कराया है। बहुत से माँ बाप इसे हैं, बच्चा गलती करके आवा है, उसने गलती करने के बाद में उस बात ने छुपाने लग जाए हैं, बच्चे के बाप ते पिता ते भी नहीं बताते, माँ का इसे काम हुआ है। काफ़ी बार देखा है ये चीज़, लेकिन वह चीज़ कहीं ना कहीं आगे जाके नुकसान करने का काम करे है। आज बहुत बड़ा उदाहरण आपके सामने बैठा है, एक बेटी पाँचवीं में जीरो नंबर आओ जिसका मैथ में, घर आया के माँ उसने समारा है, देसी भाषा में कहूँ, और वह समारे उड़ी चीज़ आज इसके काम आने लग रही है, वह पिटाई इसके काम आने लग रही है, जिसकी वजह से आज यह विदेश में जाने लग रही है। और बीच में जो बात आई थी एजेंट की, भाई एजेंट के बारे में भी बिल्कुल खोल के बताई है, आप खुद कर सको हो, एजेंटा के जो पैसे हैं, माँ बाप के जो मेहनत है ना, उसको आप बचा सको हो। तो पूरी आपने बात सुनी है, पूरी कहानी आपने सुनने का काम करा, बहुत बड़ी मोटिवेशनल बातें इसके अंदर है, बहुत कुछ आपने सिखाने का काम करेगी, बहुत कुछ आपके बच्चे ने सिखाने का काम करेगी। इस वीडियो ने पूरा ज़रूर देखें और पूरा देख करके अपनी राय रखें। तो भाई आपको हमारे चैनल की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you so much.
तो भाई धन्यवाद, अ, मिलता हूँ एक नई अपडेट के साथ फिर, धन्यवाद।